नमस्कार दोस्तों संजीव समीर लाइव में आप सभी का हाड़िक स्वागत है आज मैं कुछ ऐसे मुद्धे पर बात करना चाहता हूँ जो बिहार के तमाम चार लक्सिचकों के समान के संबंध में बात करना है आज कल एक ट्रेंड बन चुका है कोई भी पत्रकार किसी भी बिद्याले में बीना अनुमतिके परवेस कर जाता है और अनाप सनाप रिपोर्टिंग करना सुरू कर देता है वैसे पत्रकारों को आज मैं इस वीडियो के माध्यम से रिलाई करूंगा और ऐसा वैसा रिलाई नहीं करूंगा अगर आज के बाद अगर ये वीडियो सेयर होके वहां तक पहुंसता है तो वह दोबारा फिर बिद्याले में घुशने का नाम नहीं लेगा ये तुक्ष पत्रकार जो पत्रकार के नाम पर कलंग है ये वही पत्रकार हैं जो पत्तल चाकने का काम परते हैं ये पुश्ता है बिहार ये पुश्ता है बिहार करके ये चनल चलाता है और चनल चला करके अपने भीवर्स को बढ़ा रहा है अपने सब्सकाइबर को बढ़ा रहा है अपने फ़ल्वर को बढ़ा रहा है क्योंकि अनाफ शनाफ पत्रकाथा करके जिसको सही से बोलेने तक नहीं आता है जिसको गिन्ती तक नहीं आती yeah one 세상 चैंड अ करने विद्द्याले पहुंचते और अनाफ शनाफ पत्रकाथा के माध। माध्यम से सवालों को उठाता है मैं पूरे वीडियो आप लोग के समक्ष रखोंगा और उसका एकट जवाब आप लोग को मैं दूंगा और ये वीडियो ज्यादा ज्यादा सेर कीजिए ताकि उस तक ही नहीं बलकि नितिश कुमार तक भी पहुच जाए नितिश कुमार तक ये वीडियो पहुचना चाहिए और इसके लिए आप सभी को ज्यादा सेर करना होगा ये पत्रकार जो आप देख रहे हैं या वही पत्रकार है जो बिद्याले में पहुच्ट जाता है किसी आपसी लराई का भरास निकालने लेकिन उससे यह पता नहीं है कि बिद्याले में कितने सिक्षक हैं सिक्षक हैं 5 बोलता है 6 और जहां पर कलास लिखा हुआ है 9 उसको पढ़ता है 3 और भी बहुत सारे बाते हैं जो आगे के वीडियो में आगे मैं पहले इसका करनामा देखिए और एक एक बात का मैं जवाब से दूंगा तो आप इससे देखिए मैं अभी यहां पर पहले बता दूं कि जो बारत तक बिद्याले बंद था आपको बता देखिए जो छट पर्वे महापर्व होता है जो सिक्षक दूर दूर के सिक्षक का बहाली ऐसे जगवापर सुदूर एरिया में 200-300 किलमेटर के उपर कर दिया गया है जो सुदूर छेतर में बहाली है उनकी और छट एक महापर्व है बिहार के लिए और अचानक से बिहार सरकार ने एक पत्र निगत किया कि 12 के बदले 11 को ही बिद्याले खोलना और एक परिछा जो क kisic 05प्यटर का जाया है बिद्याले 11 में परिछा नहीं थी जिस बिद्याले 11 और ऐसे में यह पत्कार पहुंझा आता है जूकि खबर में कि सभी बिद्याले खोल करका नहीं तो रहना था ये पास सही है लेकिन यह पत्कार जो है आपको अंत में यह खुद बताएगा कि उस विद्याले में तीन ही सिक्षक हैं, जिस तीन सिक्षक में एक सिक्षक का चुनाव में ड्यूटी है, दूसरे सिक्षक का ड्यूटी जो है परसन पतलाने के लिए किया गया है, और एक सिक्षक का है, जो हो सकता है कि किस कारण से या दूर में होंगे, वो नहीं आ पाते ह कि मारे उन से कोच invi j transition me out here में आखिर कैसे दस क्लास चलते हैं कैसे अखिर 20 16 जलाय जाए गा और जिस विसाय का सिछक ही नहीं है उसका पढ़ाई कैसे हो तो यह सवाल उनको सरकार से करना चाहिए लेकिन यह सवाल सिक्षक से कर रहा है और आगे भी वीडियो देखते जाए मैं एक एक बात का जवाब इसको दूँगा और ये वीडियो को इतना सेयर कीजिए कि उस तक ही नहीं ये बलकि नितिश कुमार तक भी पहुझे जब जब वेतन की बहुरती की बात होती है तब तब ये तमासा ये लोग करते हैं तो इन तमासा से बचने के लिए आप लोग इतना सेयर कीजिए कि उसको नानियाद पर जाए तो आप इसको देखिए कि ये और भी क्या-क्या कर नामा कर रहा है अब देखिए ये बोलता है कि शिक्षक नहीं है तो बीद्याले कैसे खूला हुआ है पहला बात बिद्याले अगर खूला है तो कहीं न कहीं सिक्षक के द्वरा नीदेशित किया गया है कि बिद्याले खूलकर रखना है और जो रूम बंद है उसको कर जाले बता रहा है और फिर आगे कर जाले किसी और रूम को बताएगा और वहाँ पर करजाले लिखा भी हुआ है यहाँ पर कोई करजाले नहीं लिखा हुआ है तो आप इसका करनाम आप देखते जाए यह पत्रकार अपने आपको क्या समझता है तुक्ष पत्रकार पुष्टा है बिहार चैनल है इसका पुष्टा है बिहार चैनल है जो की जो अर लगाया क्योंकि आजकल सिचकों का बुराई करने वाला जो भी वीडियो चलाए जा रहा है मिलेनियम में भी हो जाता है लाखो लाख क्या मतलब करोरों में लोग दिखते हैं इसका यह फायदा उठा रहा है और इसी फायदा करके यह विद्याले में जो है आपका चलता है और कैसे सिखशक चलाते हैं की मजबुरियों को यह नहीं दिखाता है सिर्फ और सिख्च की जो नाकामी है उसको दिखाता है तो अईससे तुष्पतकारों को आप जबाब जबी ⁴자 दीजायगा और किया और क्या आक्ort ऑफिस और कार्याले है वर्ग टेंथ तलाबंद कि इस्में बच्चे का लगा हुआ है देखिए देखिए अभी देखिए अभी इसने बोला वर्ग टेंथ वर्ग तेंथ जिसको बोल रहा है मैं इस वीडियो को फिर से पीछे करता हूं आप देखिए वर्ग नाइन है यह और इसको बोलता है यह वर्ग तिंथ यानि कि इस चोट्टे को परने तक नहीं आता है इस चोट्टे को यह जनकाई तक नहीं है कि नाइन्थ को क्या परहेंगे और उनाइन्थ को वह तिंथ पर रहा है और चल दिया है पत्रकाइथा करने तो जिसको गिंती नहीं आ रही है वैसे लोगों को पत्रकार बना को देता है यह लोग पत्रकाइता क्या पत्रकाइता कर रहे हैं किसलिए कर रहे हैं सिर्फ और सिफ अपना चेहरा चमकाने के लिए चैनल चमकाने के लिए और आप सिक्षकों से भी मेरा यह निवेदन है आप लोग अच्छे चीजों को और जो सरकार के प्रस्ण करता है उन लोगों के चैनल को आप लोग पर्मोट नहीं करते हैं उनके चैनल को आप लोग सब्सकाइब नहीं करेंगे आप लोग ऐसे लोगों का ही चैनल सब्सकाइब करते हैं तो यह दुर्भाग है बिहार के चार लक्सिचों का दुर्भाग है कि जो आवाज उठाते हैं उनका तो कम से कम आप लोग तक पहुंचाईए जूट फुर्स के खबर जो चलाते हैं उनके चैनल को आप लोग बहुत पर्मोट करते हैं तो आज एक करके मैं इनके करनामे को देखाऊंगा तो इसलिए बोल ला है ताकि लोग इसका वीडियो खूप सेर करें और आप जानते हैं बिहार के जो तमाम आम जनता है वो तो इस तरह के घटनाई जब होती हैं तो खूप सेर करते हैं और सिक्षक उसका जबाब तक नहीं दे पाते हैं जबकि सिर्फ और सिर्फ सिक्षक की गलती नहीं है, सिक्षक सबसे निचले पाइदान पर होता है और उसको दोसी बना दिया जाता है क्लास रूमें बच्चा है, कौन क्लास के? क्या नाम है? बिडीता कुमारी का, सब नहीं है, अभी तक है? नहीं है आज एक्जाम है? हमारा नहीं है, तेंथ क्लास का बच्चा था, लेकिन टीचर नहीं है आए दिखा रहे, स्मार्ट क्लास, अरे भईया परहे पहले तो पुराना क्लास तो चलाई है, स्मार्ट क्लास बिल्कुल सही बात बोला है कि पहले कलास तो चलाइए स्मार्ट कलास बिल्कुल अगर स्मार्ट कलास किसका देन है ये सरकार ने योजना चलाया है और स्मार्ट कलास के लिए कोई सिख्छा की बाहली नहीं की गई है तो आप बताएए इसमें दोसी कोन है क्या वो इस बिद्य ही कलास लिजिए और और आगे देखिए करना मा सिख्चा मंतरी देखिएगा बिहार सरकार आपका इस्कूल का जमीनी हकीकत अब यह पूछ बोल लहा है कि आज परिच्छा है अब यह पूछ बोल लहा है कि आज परिच्छा है और दस बेसे परिच्छा है एकारआब बच चुके हैं तो मैं यह पूछना चाहता हूं कि एक तो ₹ष नहीं है और यह परिच्छा परिच्छा बार बार रट रहा है और यह जिस परिच्छा की बात कर रहा है वह परिच्छा 15 से होने वाला है जैसा कि इसको हेडt पत्र उसी दिन जो हैं जो हैं मास्टर है और ऊफिस है शिख्चा पतादिकारी के ऊफिस हो हमाने में लिट हो रही है इसमें उनकी क्या गलती है और आगे और भी इसका करनामा अप सुनते जाइए आज एकहे करनामा आप लोग के सामने हो गा लोग का लिट होता है अब देकिए बचा बोल शोHow फिती नहीं होता है तो अब बच्चे को क्या पता कि किस कामसे सरगाए हुए हैं बच्चर को तो नहीं पता है लेकिन सरकार बिभीन तरह के लगभग 30 तरह के गैर सचनिक कारज भी सिचकों से लेती हैं और इन कामों के लिए जब विद्धाले से बाहर जाते हैं तो उन बच्चों को तो पता नहीं है कि कि लिए गये हैं उनको तो अब यह ऊप्स कुल गया है कारियाले है देख रहे हैं लेकिन सिक जख नहीं है देखिए अभी यह ओफिस जिसको बता रहा है यह पर अभी ऑफिस बता रहा है लेंकि इसका पहले भी कर्जाले बता रहा था दुसरे रूम को अभी यह जहां पर बता रहा है यहां पर बिध्याले जो कर्जाले है उसके सब्सक्रस करनेके लिए पर्मिसना होता है बिना परमिसन के कोई भी पतकार विद्याले के अंदर जा सकता है बीना हेड मास्टर के कोई पतका नहीं जाता है अगर जा रहा है तो उसका जो है पिछवारा को फुला दीजिए क्योंकि वह पतकाईता करने लाइक नहीं है उसको नियम करने ही पता नहीं है जब वह विद्याले जाने का जाने की योग हाई ही नहीं तो विद्याले गया कैसे अगर गिया है तो वह बहुत बरा गलती कर रहा है और आप लोग इसी सजा दीजिए बार-बार ये बोलता है बीडियो सेयर करें अब इसमें देखिये इसमें पांच सिचको कहीं डिटेल भिया गया है बल vitaãy के वहां के बच्चे ने बताया कि इस میں मात्र तीन सिक्षक हैं जो दो सिक्षक आय थे वह सिक्षक पर्थिवण extrude नुकि यान श्मरी आये थे जो अपने बिद्द यूत्य हैं मात्र तीन सिक्षक हैं जिसमें एक को昨ुंटी लिघी हूح छूटी के बाद करेंगे याप देखते जाएए उसके बाद यह फोन लगाता है उसके बाद यह फोन लगाएगा विभिन सिक्षकों को और उन से बात करेगा तो यह वज आप वीडियोस देख सकते हैं यह परिस्पल को जो परभारीma प्रभारी प्रभारी निँदर धैपक होते हैं उसे वह इडिशनल лिकर रहा है चाहिए पर नहीं है कि प्रिस्पल क्या होता है परभारी क्या होता है और एडिस्टनल पिंस्पल क्या होता है इसे यही पता नहीं है और यह पत्रकाइटा कर रहा है आगे आप देखते जाएए कर देख्षक है कौसल निसाथ सिख्षी का है जिनका भी नमबर दिया हुए लेकिन एक में से एक भी सिख्षक नहीं है लाइए मौई लाइए तो हमें लोग फोन मिलाते हैं या खिर 11 बज़ गया कहा है लोग हुए है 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 लाइन थ्री थ्री फोर सेवें टूट नाइन टू शिक्स वन हम कौसल निसाथ में को फोन लगाता है फोन लगाने के बाद उसको वस्षृष्ष्थी जनकारी मिल जाती है फिर यह परधाना ध्यापक को भी फोन लगाते हैं तो और उनसे बात करता है और किस लहजे में बात करता है आप इसे देखीए और कैसे जब उन्होंने कहा कि मैं प्रस्णुपत लेकर आ रहासा हूँ तो जब से कह रहा है कि आप गारी डैव करते हैं आप सुनियें वह क्या कहता है सरकार ने आपको डाइवजरर मॉर्य करने क्या का रहाँ करने के लिए पैसा देता है या डावी करने के लिए निक्ति कर दिया है तो आप यह बताइए कि जो स्कूलों में M.D.M. बनता है अंडा ढोने का काम किसको करना पड़ता है हेड मास्टर को कार देती है चावल के अलावे जितने भी चीज है मौर मसाला दाल सबजी जो भी लाना होता है को लाते हैं सभी यह सिख्षक या परधनत्यापक स्वय मिलाते हैं यह बजार से पताधिकारी बना दिया गया, कभी कुछ, कभी कुछ, मतलब 28 तरीके का जो कार्ज है, इन सिच्कों के माथे पर ही होता है, और ये पत्रकार, जिसे कुछ पता नहीं है, ये बिद्याले में परवेस कर जाता है, क्यों? क्योंकि हम आप सिच्छक उसे घुसने देते हैं, ऐसे पत्रकार को मार मार करके पिछवारा इसका लाल कर देना चाहिए, आप लोग इस चीच को समझिए, बिद्याले में बजापते इसकी चिठी है, बिद्याले में किसी भी पत्रकार को, किसी भी प्रेस को, बीना अनुमती के घुसना नहीं है, अगर ये जब अस्ति करके घुस हाँ हाँ सर प्रिंस्पल साथ से बात हो रही है उत्क्रमित मद्ध देल हर पूरा की सर बच्चे यहां परिशान है सिक्षक कोई है नहीं लोग एक्जाम भी था अब बस दस में पहुंच रहे हैं तो रूटीन ही लोग को मिला हो रूटीन की यह बात कर रहा है अब यह इनकी यह बोलता क्या है जबकि विद्याले में मात्र पांच सिक्षक का ही नाम टंगा हुआ था और पांच सिक्षक में भी दो सिक्षक मैंने जैसा कहा यह इस चुतिया पत्रकार को भी एक बच्चा बताएगा इस चुतिया पत्रकार को एक बच्चा बताएगा कि पांच में से दो सिक्षक यहां से जो डिप्टेशन पर थे यहां पर वो चले गए बच गए यहां पर तीन तो इन तीन सिचकों में से एक प्रसन लाने गए हुए है दूसरा चुनाओ ड्यूटी है और तीसरे का पता नहीं तो मैं गलत का मैं भी बीरोध करता हूं अगर किसी सिक्षक के द्वारा कलास इसकूल में नहीं आया गया है और उनकी सुचना नहीं तो यह नीची तरफ पर गलत बात है मैं गलत का बीरोध करता हूं मैं भी गलत का समर्थर नहीं करता हूं लेकिन जिस लहजे में बात कर रहा है पहले तो यह जिसकों जनकारी होने चाहिए कि जो तीसरे सिक्षक नहीं आ है उसके बारे में नीची तोरफ हैडमास्टर को जन आपको ड्राइबर बना हुए ना अच्छा विभाग इनको ड्राइबर बना दिया है सर ने अभी साफ का अब तेकि यह बोलता है कि गारी चलाने का पैसे मिलता है आपको ड्राइबर बनाया हुआ यह यह मास्टर से बात कर रहे हैं जो इसकूल के पिंस्पर है उनसे यह इसा बात कर रहा है और वह सिकार करते हैं कि सिख्छा विभाग तो ड्राइबर बनाया हुआ निश्ची तरपर परस्ण पत्र अगर विभाग दे रही है तो उसको इसकूल में पहुंचाना चाहिए था बलकि उसको रस्वया बना दिया गया है बलकि उसको गन्ना पदाधिकारी बना दिया गया है बलकि उसको वसुगन्ना अधिकारी बना दिया गया है क्या नहीं बनाया जाता है इन सिखकों के साथ कितना नाइसाफी होता है क्या ऐसे तुक्ष पत्रकार जो है नितिश कुमा kरेजेए और इसक Васिकालाज कजीए और इसका इलाज करने का एक ही तरीका है यह गूंच you को पहूंच नहीं जाए और यह बात सिक्षा मंतरी से ले करके और मुखमती तक नहीं पहुंच आंग क्योंकि स्रह्पों सिक्षकों को दोशी देना का तक उचित है मैं बार बार कहता हूं कि सिक्ष्कों को दोशी इंचे टिफकी अदिकारी करके अधिकारी करकेशक्षक तक बचे तक और अईवावक तक हैं इसमें जिम्मवार हर लोग है एक लोग नहीं है सिर्फ सिख्षक को जिम्मवार ठरा दिया जाता है तो इन्हें सिजों को समझने का चीज है यह बीडियो बहुत लंबा होगा लंबा हो रहा है लेकिन आप लोग इस चीजों को देखिए और समझे कितनी घृत मन सिख्ता लोग के बीच में हो चुकी है, जब जब सिख्षक का बैतन बढ़ता है, तब तब इस तरह का काम किया जाता है और ये सब जो सत्ताधारी पक्ष हैं, उन्ही के नेताओं के इसारे परिसा काम किया जाता है, और कोई बात नहीं है, और आगे स इसकूल इसलिए छोड़ दी जाती है क्योंकि उन्हें सोचाले नहीं मिलता है सोचाले देखिएगा ताला बंद है इसमें कौन खजाना रखा हुआ है पता है अब इस चुतियों के पता नहीं है कि बाथरूम जो है आप जानते हैं कि गाओ घर में जो बिद्ध्याले होता है खोल के छोड़ दिया जाए तो वहां के ग्रामीन क्या करेंगे पूरी गंदगी फैला देंगे तो जब विद्ध्याले खुलता है तो उसी के साथ ताला इसका भी खुलता है और उसी के साथ सचाले का इस्तमाल बच्चों के दोरा किया जाता है लेकिन इस चुतिया को यह नहीं है और सिर्फ दर्वाजा पीट रहा है रही बात बात्रूम फिर यह खुद ही बताएगा कि बात्रूम दो है और अच्छी स्थिति में हैं दो के बारे में हो सकता हो खराब रहा होगा जिस विए से बन कर दिया गया होगा टेंपररी तो यह पूरी बात को समझ नहीं रहा है और बाद में फिर उसी चीज़ का सफाई भी दे रहा है अब देखिए इसको कि एक सोचाले थोड़ा से ठीक स्थिक में दीख रहा है इधार भी ठीक सायद ही लोग सिक्षक लोग इस्तमाल करते हों तभी है मुझे जहां तक लगता है चोटा तो जो सिक्षक इस्तम करते हैं तो उसी में बच्चे भी इस्तमाल करते हैं यह तो समझने बाली बात है लेकिन पूं जैसे चोटे पतरकार को यह पता ही नहीं है और कैसे विद्याले में तुम जैसे पत्रकार घुश गया ये तुमको बताने की जौत है और तुम्हारा अउकात कहां है तुम नितिस कुमार से पूछो कि इस तरीके का योजना में वो घोटाला क्यों करते हैं क्या मकान बनवाने का काम सिख्षकों का है क्या लेटिंग बनवाने का क चलने की जोट नहीं है और आगे देखिए चोट्टा क्या कह रहा है यहां पर कोई नहीं आता है आज हम लोग आए हैं इसलिए अभी 12 बज़े आने कोई नहीं आता है तो इसको सोचना चाहिए जहां पर कोई नहीं आएगा इतना साफ सुत्रा विद्द्दाले कैसे रहेगा अगर साफ सुत्रा है यानिकी बिद्द्दाले में सिछ्छा खाएं रही बात कि इधर इलेक्षन के टाइम में क्या हो रहा है कि सभी को ड्यूटी दे दिया गया अब कोई न कोई पंचायत चुनाव में सभी सिछ्छक कहीं ने कहीं जा रहे हैं और जाने के बज़ा से बिद्द्दाले नीची तो पर चार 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 अब एक सिछक अगर चुनाव कराने तो कैसे पढ़ाएगा रिपोर्टिंग करने का इतना सारा काम रहता है वो क्या पढ़ाएगा परहाने का समय कहां मिल पाता है और जब सिछक हैं वो एक सिछक पहला से लेके दसमा तक क्या पढ़ा लेंगे और इस बिद्द्दाले में कौन सा सिछक हैं क्या करते हैं आगे आप लोग देख सकते हैं घुमके और बच्चा लोग इधर खेल रहा था तो हम लोग इधर आ गया है और कोई टीचर नहीं है और अब यह ग्रामीन कहते हैं कि हाई सुल का दर्जा मिल गया है तब दर्जा देने के लिए कौन कहा था यह प्रधाना ध्यापक जी कहने गए थे नितिश कुमार जी हमको इसकुल को दर्जा देजिए हाई सुल का आप जब अस्ती हाई स्कुल किसी को बना दीजेगा आप सिक्षक उसमें नहीं दीजेगा तो गलती किसकी है आखिर गलती किसकी है यह सवाल नितिश कुमार से न पूछिएगा यह किस से पूछ रहे हैं आ लेकिन बच्य जूट नहीं बोलते हैं। कि नहीं पढ़ाई होती है। और विशेय के सिख्यक नहीं है। इसलिए नहीं पढ़ाई होती है। मैडम के बारे में कुछ लोग कहते हैं कि नहीं आती है लेकिन एक बच्चे कहते हैं नहीं मैडम ही हमको पढ़ाती है तो इस तरीके से यह जूट फुच का एक खेल बनाए है और एक तमासा बनने का इन्होंने काम किया है आगे दखिए इस पत्रकार को हाई स्कूल है मिडिल स्कूल से प्गेट होकर ही हाई स्कूल बनता है तुम कोई पता यह नहीं है बच्चे परसान तो बिल्कुल ही होंगे जब सरकारी ब्यवस्ताइं ही उस तरग रहेंगी सरकारी ब्यवधा किया है कैसे लग कर दोगे सरकारी ब्यवस्ता में ही तो सि्षक आते हैं कि सरकार के ब्यवस्ता सरNow अलग हो जाते तो वो बच्चि-पधियान कैसे यह तुमको समझना ने चाहिए पतकार ऐसे ऐसे चोटे पतकार हो हूज आती हो नवे रोज आती हो श्कूल रोज आती है पड़ाते हैं मैम को आज तक देखी है जोटे बच्चे से पुछ रहा कि मैम नहीं आती है मैम को नहीं देखा है लेकिन बड़ा बच्चा इस चीज को सही बात बताएगा क्योंकि एक टीचर आखिर किस-किस कलास में पढ़ाएगा तो निची तर पर उसका रूटीन बना होगा हो सकता है कि प्राइम डी स्कूल के ब मैम नहीं जाती होंगी तो तो वा बुद बच्चा बोलेगा है कि मेरा क्लास में नहीं आती आ लेकिन दूसरा बच्चा यह सुकार करेंगा कि नहीं मैडम आती है उन्हें पड़ाती हैं अब elaborate यहां पर यह बच्चा सब्सक्राइं बच्द नहीं pork नहीं नहीं हाती है तकि म यह स्कूल में लेकिन समझने की बात है कि मैं एक ह정이 है स्कूल में अगर मैं नहीं आती है तो इस बच्चे के किलास में पहता है चूंकि सिख्षा कम है सिख्षा का भाब है तो तो सबर एक जगा तो परहा पना ठरह है तो ऐसे परिस्तिती में वो पर किसी कलास में ही पढ़ाती होंगी रूटीन बना होगा उसमें पढ़ाती होंगी लेकिन पत्रकार को तो समझना चाहिए चीज को लग भाग लोग आपको बता देते हैं कि 20 लाख लोगों ने देखा है तो आप इससे अंदाज दगा लिए कि 20 लाख लोगों ने कैसे देख लिया तो यह एक वाइरल वीडियो हो गया है और वाइरल होने कारण हो गया कि कुछ भी उल्टा फुल्टा चलाइए क्योंकि आज क सारे पतकार का मैं पिछवारा गरम करने के लिए सयार रहता हूं हमें साथ अब बताएए कि जीव बिग्यान और साथ एक ही टीचर पढ़ा रहे हैं यह तो दुर्भाग है इस देश का कि और इस राज का कि हर एक विशाय का एक सिक्षक होना चाहिए लेकिन एक सिक्षी का ही दो बिशाय पढ़ा रही है यह सिक्षक की योगता है और यह पढ़ाने का काम कर रही है वखोबी पढ़ा रही है लेकिन यह तुक्ष पतकार चाहता है कि सभी बिशाय को एक ही आदी पढ़ा दे कैसे पढ़ा देगा सभी कलास में दसों कलास में कै समझ में नहीं आ रहा है वह ना समझे लेकिन हम लोगों को अच्छी तरह से समझ में आता है कि कैसे बिदाले में पढ़ाई होती है कैसे वहां विद्धिवास्था करना पड़ता है आगे देखिए अच्छा तीन टीचर हैं यहीं के हैं आप मधन जी तोला से वक्षा का काम होता है बच्छा को तो आप लेकि चले आए आपका तो कोई गलती नहीं है लेकिन बच्चे को पढ़ाएगा कौन तो टीचर है कहां आपके बिद्धियले में तीचर है का है तो दर्खवास आपने उपर भेजा है तो जो दावे की जाते हैं उसके ठीक उलट सरकारी बिद्याले में अधी आप आईएगा तो देखिए कि क्या इस्तिती है एक भी सिछक नहीं है बच्चे क्या पढ़ेंगे बच्चे खड़े हैं अब और देखिए कि इसके पीछे जो ह अब यहां पर देखिए इस बच्चे ने साफ तोर से कहा कि मैत का कोई शिक्चक नहीं है इसमें भी शिक्चक जिमवार है इस खबरी लाल को कोई बता दे कि हाई स्कूलों में प्रतेक विसाय के लिए शिक्चक अलग-अलग होते हैं लेकिन इस चुट्टा को यह पता नही हैं और चल दिया है पत्र काइता करने तिन सिख्षक में कि पहला दुसरा तीसरा चोथा पचमा छठा सत्वा आठ्मा नौमा दसमा दस कलास होते हैं और दस कलास के विसे जोरली जीजे आपकितना हो जाएगा तो सिख्षक कितना चाहिए आप इसको जोर लिजिए लेकिन सिक्षक कितने हैं मातर तीन और तीन सिक्षक में ही यह चाहता है कि इस बिहार का सिक्षा विवस्था दुरुष्थ हो जाए बिहार का सिक्षा विवस्था सुधर जाए क्या यह संभव है यह कभी भी संभव नहीं है और ऐसे पत्रकार जो बीना पूछ करते हैं उनको जब तक इलाज आप लोग नहीं कीजिएगा यह उनका घुसना बंद नहीं होगा यह अपने चैनल को चमकाने के लिए अपने वीडियो अपने चेहरा को चमकाने के लिए यह इस तरीके का कार्ज करते हैं कि आगे दखीए और करना मा कर रहा है इसमें सब्जेक्ट यह बच्चा यह बच्चा आपको पूरी सचाई बताएगा क्या बच्चा है अभी चुक्त के बारे में इसको जनकारी है और यह बच्चा टोटल बात बताएगा तब ही इस चट्टे पतरकार को आँख नहीं खुलती है और सिक्षकों पर ही परशन खरा करता है इसकी हिमत नहीं है इसकी मजाल नहीं है कि यह सरकार पर कोच्चन कर सके अगर इसकी उकात होती तो यह सरकार से परशन करता कि आखिर वन टू टेन जब बिद्याले है तो उसमें सिच्षकों की संख्या इतनी कम क्यों है पुषता है बिहार बोलता है पुषता है बिहार क्या पुषता है चट्टा सिक्षक पुषता है शिक्षक पूछता है कि आखिर बिद्यालेों में सिक्षक की बिवस्था क्यों नहीं कर रही है सरकार क्यों बहाली को दो साथ साल लटका कर रखी हुई है यह न पूछो, तुम्हारा अकात है पूछने का नितिश कुमार से क्योंकि पूछो के तो तुम्हारा पिछवारा लाल हो जाएगा इसलिए तुम नहीं पूछते हो इसलिए हम पूछते हैं तुम से भी पूछते हैं और इस बिहार के मुख मंत्री और सिक्षा मंत्री से पूछते हैं और इस बिहार के तमाम सिक्षा धिकारियों से पूछते हैं कि आखिर गल्ती किसकी है किसी एक की गल्ती की सजा सब को देना अगर इस विद्याले में सिक्षक लेट से आ रहे हैं तो नीची तरप मैं भी उसका विडियो दी हूँ यह उन्होंने गलत किया लेकिन सभी विद्याले को एक ही तराजियों में तौल देना कहां तक कुछी था तो ऐसे ऐसे पतरकारों को आप लोग जवाब दिजे और ज्यादा ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और आगे दखिए गुपाली है यहां पर पहले पढ़ते थे पढ़ते थे अभी भी आभी पढ़ते अभी कुन क्लास में है जी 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 तिक आरह बज गया ह है कुपाली कोई सिक्षक नजर आ रहे हैं कैमपस में क्या बात है बात यह है कि रहामान को कर फेर एक संदिती है और आजाय फर को शेंग करिए गये थे अब मैं का नहीं पता कहा है तो तो तीन ही टीचर है जी तीन टीचर है उसमें पांच टीचर का बोड लगा हुए हाथ तो दीबे टेफंग में आई थी तो एक रिचाने के अपने विद्याग है और एक एंपी आरती में दीब टेफंग करवा कि पतना चाहिए है आज आज तीन टीचर है यह तो तीन में से एक का बता रहे हैं कि लेक्शन ड्यूटी मिल गया एक को लेने चलेगा और यह कर चेह तो लगर का है का काम होता है मत्यों कि अंग बहुए कि बहां है यह तो चुट्ना नहीं पताया तो धर्चास की जो बात कर रहा है कि आपने इता इपा ठेक रहें को लोगगि नहीं तो यह पहले बता को इसको पताहिए कि जो बिद्याले होता है परतेक बिद्याले में कितने सिक्षक है नहीं है यह बिभाग को हर एक बिभाग के टेबल पर यह पता होता है कि किस बिद्याले में कितने सिक्षक है कहां एक सिक्षक है कहां दस सिक्षक है तो यह बिभाग को तो लेडी पता है तो यह बिवस्था भी वहाँ को न करनी है और सरकार को न करनी है बहाली सरकार को न करनी है तो आप इस चीज़ को समझे कि ऐसे से पत्रकार जिसको जनकारी होने के बाद भी और कात नहीं है कि सरकार से परसुन कर दे और ये पर्शन अनापसनाप कहा कर रहा है इसको खुद ہी पता नहीं है तो आगे दखिए ये अंत में क्या कहता है पूशता है बिहार ये चैनल का नाम रखा है पूशता है बिहार ये चोटा और नोग वस्वामी का तुम डूब्लीकेटिंग करता है वह पुस्ता है भारत मैं नहीं जिन्म जवाब् दो तो नहीं बनता है यहां से स्थिति दिखा रहे थैं हाँ तो ये बिद्याले जो बनता है इट और सिमेंट से नहीं बनता है बिल्कुल सही है बिद्याले जो बनता है इट सिमेंट के साथ साथ सिक्षक बच्चे समाज और तुम्हारे जैसा चोट्टा पतकार की जोत नहीं है वहां अच्छा पतकार की जोत है जो अच्छा कार्ज कहीं हुए है अच्छा अच्छा स्कूल भी है रहित है जो करते हैं अच्छे स्कूल हैं उनकी हम लोग चरचा करते हैं और तुम जैसे लोग सीर्फ और सिफ निकालने का काम करते हो और कुछ नहीं कर सकते सब्सक्राइब करूंगा कि जो इस तरीके के लोगों का आप लोग खुल कर बिरोध नहीं करते हैं साथ ही साथ मेरे जैसे अच्छे कि बातो को रखने वालें जिनका हम लोगों ने परचाइद किया जो टीचर्स भीहार के जो शिक्षक हैं उनवोगों का जो उत्तिर कार्ज है है उनका परेख्यां ने किया है जो टीछर्स जो history maker टीचर्स थैं उनका हम लोग ने यह किया है तो फूल मिला के हम आपको बता दें कि यह अच्छे कांजो को नहीं दिखाएंगे लेकिन अच्छे कांजो को दिखाने वाले लोगों को लोग परसंशा नहीं करते हैं उसके वीडियो के लोग दर नहीं करते हैं और ऐसे लोगों के भीडियो खुब शेयर करते हैं तो यह आप लोग बनती है Ett jóvenes ब disruption कर रहा है यह लोग भी कि घटी यह कर रहा है मैं कभी भी गलत का सपोर्ट नहीं करता हूँ और जो भी सिक्षक गलत करते हैं मैं उनका समर्थन नहीं कर रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से मेरा यह कोई यह नहीं है लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो अच्छा कार्ज करते हैं उनका भी पोसाहान होना चाहिए उनको भी कर किजिए और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकता है आगे पहुंचाइए साथ ही साथ अपने कमेंट के माध्यम से आप फीडबेक दिजिए और इस चैनल पर या फेस्बुक पेज पर आप नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और फेस्बुक पेज को फॉलो कर लिजे धन्यवाद जय हिन जय भारत